Everyone, welcome to the 70th chapter of Thousand Vocabulary from the Hindu. अगर आपको इसके पहले vocabulary के वीडियोस देखने हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला वर्ड है श्रीउड। डेफिनेशन है हैविंग और showing sharp powers of judgement, या फिर हम उसको एस्ट्यूट भी बोलते हैं। A person who is knowledgeable. देखिए, आपको if someone asks you a question, question पूछता है तो उसका दो परिणाम होता है, whether you are able to give the answer correct, answer is correct, otherwise answer is wrong. ठीक है, आपको या तो सही पता होता है या तो गलत पता होता है। अगर आप आंसर देते हैं, अगर if you don't give the answer that's another scenario, but आप आंसर अगर देते हैं तो या तो आपका सही हो सकता है या तो आपका गलत भी हो सकता है। अगर आपको सही आंसर पता है, what does that mean? That means you are knowledgeable. आपको पता है एक बारे में, कोई भी चीज़ के बारे में, कोई आपको बोलता है जीएसटी के बारे में आप क्या जानते हो, you are able to make him understand about GST at least what amount you wanted him to understand from you. आपको जितना चाहिए था आपने उसको उतना समझा दिया, therefore he will think that you are shrewd या फिर एस्ट्यूट, आप इंटेलिजेंट हैं, आप नॉलेजेबल हैं। अगला वर्ड है सबवर्ट। डेफिनेशन है undermine the power and authority of an established system और इंस्टीट्यूशन। अगर कोई एक राष्ट्रपति यूएस में एक प्रेसिडेंट अगर कोई गलती करता है, then they can impeach. ठीक है, इम्पीच, इम्पीच का मतलब क्या है? वो वोट देके उस राष्ट्रपति को निकलवा भी सकते हैं। ठीक है, impeachment, that is impeachment, power से हटाना, दैट इज सबवर्ट ऑल्सो। ठीक है, undermine the power and authority. अगला वर्ड है emergence. Definition, the process of becoming visible after being concealed. इसका मतलब क्या है? एमरजेंस का मतलब देखिए, अभी आप एक बीज अगर लगाते हैं मिट्टी में तो वो धीरे धीरे क्या एक पौधा बन जाता है। ठीक है, जब वो पौधा बनता है, वो पौधा किससे जन्मा है? वो पौधा जन्मा है उस बीज से। ठीक है, आपको पता चलता है कि हाँ इस जगह एक बीज लगाया था मैंने, जब वो पौधा देखते हैं आप, दैट इज एमरजेंस।
या फिर अगर आपने किसी में इन्वेस्ट किया है और आप देखते हैं आपका आज प्लस फाइव थाउजेंड रुपीज हो रहा है, आपने सोचिए वन लाख इन्वेस्ट किया है इन एनी स्टॉक, आपको आज वो प्रॉफिट दिख रहा है, दैट इज इमरजेंस। अगला वर्ड है मस्टर। डेफिनेशन है assemble troops specially for inspection और इन प्रिपरेशन फॉर बैटल। मैं आपको मस्टर का एक और यूसेज बताता हूं, मस्टर योर करेज, ठीक है, अपना हिम्मत जुटाओ, जुटाना। यहाँ ट्रूप्स का मतलब क्या है? ट्रूप्स मतलब है जो सिपाही लोग होते हैं उनको एकजुट करने का मतलब है एक जगह जमा करना, दैट इज मस्टर. ये देखिए मस्टर पॉइंट मतलब इस जगह आपको आके खड़ा होना है। जब अभी मैं एयरपोर्ट की बात बताऊं तो एयरपोर्ट में अगर कभी कोई सिचुएशन होता है, कोई इमरजेंसी सिचुएशन होता है, then there are muster points जहां हम लोगों को लाके मतलब जमा करते हैं सो that उनके जान को कुछ भी हानि ना पहुंचे। अगला वर्ड है ऑर्डील। डेफिनेशन है very unpleasant and prolonged experience. अगर मैं आसानी से आपको समझाना चाहूँ तो एक जगह आपको अगर डाल दिया गया है जैसे जेल में, then that is your ordeal, that is unpleasant for you and prolonged, लंबा किया गया है आपको, सोचिए छह साल की सजा हो गई है। I am not saying anyone in particular, there is a criminal who has been sentenced for six years of imprisonment in Kalapani, let's say in Andaman Nicobar Islands. Kala Pani में कैसा होता था, बहुत ही क्रूर तरीके से वहां उन लोग को रखा जाता था, ठीक है, लंबी दर्दनाक सजा, दैट इज एन ऑर्डील। अगला वर्ड है इनफैलिएबल। डेफिनेशन है इनकेपेबल ऑफ मेकिंग मिस्टेक्स और बीइंग रॉन्ग। आसानी से बताया तो मिस्टर परफेक्ट, दैट मीन्स जिसको गलती करना आता ही नहीं हो, जो हर काम बिल्कुल अच्छे तरीके से करे, दैट इज इनफैलिएबल, या फिर हम उसको बोलते हैं परफेक्ट, ए परफेक्ट पर्सन, ठीक है, जो हर काम ऐसे आसानी से कर ले, ऐसे मतलब सटीकता से करे जिसके लिए मतलब हमारे मतलब मन में कोई भी क्वेश्चन ना हो, कोई भी मतलब बैर ना हो, हम उसको मतलब गलत बोलेंगे ही नहीं, दैट इज इनफैलिएबल। अगला वर्ड है एसिडियस। डेफिनेशन है showing great care and perseverance. देखिए अगर कहीं एक बम लगा हुआ है तो बॉम्ब स्क्वाड वाले जो है, बॉम्ब डिफ्यूजल स्क्वाड वाले, बीडीडीएस, ये एक एब्रीविएशन है, बॉम्ब डिटेक्शन and disposal squad. This is the full form of BDDS. BDDS का काम क्या होता है? वो बॉम्ब डिटेक्ट करते हैं और उसको डिस्पोज भी करते हैं, ठीक है, उसको डिफ्यूज करते हैं, डिस्पोज करते हैं। तो उस काम के लिए उनको बहुत ही धैर्य चाहिए, ठीक है, बहुत ही जत्न से और धैर्य से वो, वो काम करते हैं। दैट इज एसिडुअस। अगला वर्ड है सॉडी। डेफिनेशन है बैडली मेड और डन। ये बिल्डिंग को आप देख के ही बोल सकते हैं कि बहुत खराब तरीके से बनाया गया है। इस पे सोचिए, अगर सीमेंट 70% होना चाहिए, 70% सीमेंट और 30% आपका रेत सैंड होना चाहिए, और इसकी अगर अदला बदली की कर दी गई, मतलब सैंड हो गया 70% और सीमेंट हो गया 30%, तो उससे जो घर बनता है वो बहुत ही बेकार बनता है, पुअर क्वालिटी, इन्फीरियर, मतलब बाकी सारे घरों की जगह वो बहुत ही निम्न धरण का घर होगा। उसमें अगर आप रहेंगे तो हो सकता है कभी वो गिर भी सकता है। दैट इज सॉडी। अगला वर्ड है इंड्यूसमेंट। डेफिनेशन है थिंग दैट परसुएट्स और लीड्स समवन टू डू समथिंग। एक बॉस अपने एम्प्लॉय को बोल रहा है कि अगर तुम अच्छा काम करते हो तो तुमको इस बार एक मोटा सा बोनस मिलेगा। दैट इज इंड्यूसमेंट, ठीक है, वो बहका रहा है, वो परसुएड कर रहा है, दैट इज इंड्यूसमेंट। अगला वर्ड है कंटेम्प्टुअस। डेफिनेशन है शोइंग कंटेम्प्ट और स्कॉर्नफुल। आपको किसी के ऊपर गुस्सा है, यू आर कंटेम्प्ट, आपको मतलब पसंद ही नहीं वो आए। आप सोचिए स्कूल के पिकनिक पे जा रहे हैं, ये बचपन में होता था कि अगर ए जा रहा है तो बी नहीं जाएगा या फिर सी नहीं जाएगा, अगर सी जा रहा है तो बी नहीं जाएगा या फिर ए नहीं जाएगा। दैट इज कंटेम्प्टुअस। आपको दूसरे के लिए आपके मन में गुस्सा है, you are not able to accept that person, आप बिल्कुल ही उसको मतलब डिसरिस्पेक्ट करते हैं, आपके मन में उसके लिए एक परसेंट का भी इज्जत नहीं है। दैट इज कंटेम्प्टुअस। इसी के साथ मैं आज का वीडियो खत्म करता हूँ। Hope you are able to learn something. आपके साथ अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।